गोलगप्पा चैलेंज। मंगापुर नाम के गांव में मंगालाल नाम का व्यक्ति गोलगप्पे की रेहड़ी लगाकर गुजारा करता था। उसकी नीयत बहुत बुरी थी। उसके रेहड़ी के पास एक बोर्ड लगा था, उस पर लिखा था, क्या आप में दम है, क्या आपकी हिम्मत है? अगर है तो गोलगप्पा चैलेंज में भाग लीजिए और दस हजार का इनाम पाइए। उसे पढ़कर कोई पूछता कि ये क्या है? अरे बहुत सिंपल है सर, मैं सौ गोलगप्पे दूंगा, अगर कोई वो खा जाए तो उसे पैसे भरने की जरूरत नहीं है, ऊपर से मैं उसे दस हजार रुपए भी दूंगा। अगर वही वो सौ गोलगप्पे आप नहीं खा पाए तो जो पानी पूरी खाया उसके पैसे भरने होंगे और साथ साथ दस हजार रुपए भी भरने होंगे। है हिम्मत शर्त लगाने की? कभी कभी कोई जोश में आकर शर्त लगा देता था। मंगालाल का असिस्टेंट प्लेट में पानी पूरी भरकर उसे देता था। जो शर्त लगाकर आता और एक एक पानी पूरी खाता तो मंगालाल एक ब्लैक बोर्ड पर गोलगप्पे का स्कोर लिखता था। चालीस या पचास खाने के बाद वो व्यक्ति, अरे बाप रे, मेरा पेट भर गया, अब मैं और नहीं खा सकता, हे भगवान, लगता है कि मेरा पेट फट जाएगा। आ, मैंने पहले ही कहा था ना कि इस चैलेंज को स्वीकार करने के लिए दम चाहिए और हिम्मत चाहिए। पानी पूरी के पैसे और दस हजार रुपए भरिए और यहाँ से चलते बनिए। अगर आपके गांव में कोई और मायका लाल है जो ये शर्त लगाने के लिए तैयार है तो उसे कहिए कि वो यहाँ आए और चैलेंज जीत कर दिखाए, कहकर पैसे उससे वसूल करता था। यूं रेड़ी के पास जो भी जाता था उसे उकसाता था और उसे चैलेंज में भाग लेने के लिए मजबूर करता। फिर बोर्ड पर स्कोर लिखता और जब वो हार जाता उससे पैसे वसूल करता। ये रोज का सिलसिला होने लगा। एक दिन उसका असिस्टेंट, हुजूर गोलगप्पे बेचकर कम और चैलेंज में ज्यादा पैसे कमा रहे हैं आप, थोड़ा मेरा वेतन भी बढ़ाइए, तीन सालों में आपने नहीं बढ़ाया। क्या वेतन बढ़ाऊं? अरे ये कोई सरकारी नौकरी है जो सीनियरिटी के हिसाब से वेतन बढ़ेगा? वैसे तुम्हें जो पैसे देता हूँ वही बहुत ज्यादा है, अब उसे भी बढ़ाऊं? चलो चलो जाकर अपना काम करो या फिर चैलेंज में भाग लो और दस हजार रुपए जीतो। ना बाबा ना, मेरी इतनी हिम्मत नहीं है, मुझे छोड़ दीजिए हुजूर। अगर मैं हार गया तो मुझे जिंदगी भर आपके पास काम करना पड़ेगा। आ, मेरी बहन की शादी है, मुझे एक लाख रुपए की जरूरत है, कम से कम वो पैसे दीजिए और माहवार से काट लीजिए हुजूर, मना मत कीजिए, कहकर प्रणाम किया। अरे मैं कोई सरकार का शादी मुबारक स्कीम चला रहा हूँ क्या, हर निकम्मे की शादी में पैसे देने के लिए? चलो दफा हो जाओ यहाँ से, निकम्मा कहीं का, यूं कहा चिढ़कर। ये सुनकर असिस्टेंट को बहुत गुस्सा आया। एक दिन असिस्टेंट एक आदमी के साथ रेड़ी के पास आया।
हुजूर, इसका नाम पंगालाल है, मेरे गांव का है। इसे गोलगप्पे चैलेंज के बारे में बताया तो वो भाग लेना चाहता है। बहुत समझाया हुजूर, पर मानता ही नहीं। चैलेंज में भाग लेने के लिए जिद कर रहा है। ए, तुम इतना सहमे सहमे से क्यों बोल रहे हो? आफ्टर ऑल सौ गोलगप्पे खाने की तो बात है, ये कौन सी बड़ी बात है? और ये दस हजार का चैलेंज क्या है? अगर एक लाख रुपए का चैलेंज हो तो कोई बात भी बने। मैं तैयार हूँ, मेरे नाम में ही पंगा है, इसीलिए मेरा नाम पंगालाल है। अरे यूं हवा में उड़ रहे हो? ठीक है, एक लाख रुपए की शर्त लगाने के लिए मैं तैयार हूँ। Come on start. यूं शर्त शुरू हुई। असिस्टेंट के दिए पानी पूरी को वो बिना रुके खाने लगा। बोर्ड पर स्कोर लिखने वाला मंगालाल उसकी रफ्तार को देखकर चौंक गया। जब वो नब्बे के पास गिनती पहुंची तो मंगालाल ने चुपके से कुछ गिनती कम कर दी। असिस्टेंट प्लेट में पानी पूरी डालता गया। अरे ठहरो, मैंने सौ से ज्यादा खाया, तुम और क्यों डाल रहे हो? सौ? अरे सौ कहाँ खाया, अब तक सिर्फ नब्बे खाया है। अब चाहे तो गिनती करके देख लो इस स्कोर बोर्ड पर। तुम हार गए पर जीत गए कह के झूठ बोलते हो। चुपचाप एक लाख रुपए निकालो और यहाँ से चलते बनो। अरे मैंने तो सही हिसाब लगाया था। चलो एक काम करते हैं, फिर से शुरू करते हैं। वैसे तुम्हारे रेहड़ी में कितने पानी पूरी होंगे? क्या फिर से शुरू करोगे? अरे तुम्हारा पेट है या कुआं? रेहड़ी में और पांच सौ गोलगप्पे होंगे। क्यों? वो सब ले आओ, कोई कंफ्यूजन नहीं होगा, मैं ही खत्म कर देता हूँ, तब तो मेरी ही जीत होगी ना। तब रेहड़ी के सारे गोलगप्पे वो खाने लगा। देखा, पांच सौ गोलगप्पे खा गया, अब तो एक लाख रुपए मेरी होगी ना, अब तो कोई शक नहीं है ना। बेचारा मंगालाल ने एक लाख रुपए निकालकर उसे दिया। वो पैसे लेकर असिस्टेंट को देकर, ये लो, इन पैसों से अपनी बहन की शादी कराओ। क्यों मंगालाल, वो तुम्हारे पास काम कर रहा है, जरूरत पड़ने पर तुम उसकी मदद नहीं कर सकते? जानते हो मैं कौन हूँ? यूं खाने की चैलेंज मैं कितने जीत चुका हूँ जानते भी हो? सौ चिकन बिरयानी चैलेंज, सौ मटन बिरयानी चैलेंज, पांच केजी मटन कीमा चैलेंज, यूं बहुत सारे अवार्ड्स मैं जीत चुका हूँ और मेरे कई रिकॉर्ड हैं। तुम्हारी ये पानी पूरी मेरे लिए तो ना के बराबर हैं। तुम्हें सबक सिखाने के लिए ही हम दोनों ने ये प्लान किया था। क्यों, कैसा लगा? बस मंगालाल गश खाकर गिर गया।
Golden bath tub. Sholapur गांव में रतनलाल चमनलाल नाम के दो दोस्त थे। दोनों ने अपने व्यापार में खूब कमाई की। रतनलाल पैसे बहुत खर्च करता था, लेकिन चमनलाल बहुत कंजूस था। पैसे खर्च करने के लिए बहुत रोता था। एक दिन एक बड़े टीवी को डिलीवरी बॉयज रतनलाल के घर पे डिलीवर कर रहे थे। ये देखकर चमनलाल, क्या यार अचानक इतना बड़ा टीवी खरीदा, कितने का है? पुराना टीवी है ना, फिर भी नया टीवी क्यों लिया?
दोस्त, पुराना टीवी खरीद के बहुत साल हो गए। वैसे वो स्मार्ट टीवी भी नहीं है। बच्चे आजकल Netflix, Amazon Prime videos, Voot Kids कहकर अलग अलग वीडियोस देखना चाहते हैं। उन्हें देखना है तो स्मार्ट टीवी चाहिए ही, इसीलिए खरीदा है। इसका दाम एक लाख दस हजार हुआ है। क्या एक लाख दस हजार? इतना पैसा खर्च करके टीवी खरीदा तुमने? हे भगवान! दोस्त, हम पैसे कमाते हैं जिंदगी को अनुभव करने के लिए। मेरे बच्चे बहुत अच्छी पढ़ाई करते हैं, इसी तरह उनके मांगने पर उनका मनोरंजन करना पिता होने के नाते मेरी जिम्मेदारी है। बेमतलब खर्चा करना गलत है, लेकिन अगर छोटे छोटे चीजों का आनंद नहीं उठाया तो क्या फायदा। वैसे रतनलाल के घर पे बड़ा टीवी, फ्रिज, एसी ऐसे बहुत सारी चीजें थी, लेकिन चमनलाल के घर पे पुराना छोटा सा टीवी, टेबल फैन और पानी पीने के लिए एक छोटा घड़ा था। टीवी देखते हुए चमनलाल का बेटा,
पापा पापा, रतनलाल अंकुल का टीवी बहुत बड़ा है। मुझे ये ब्लैक एंड व्हाइट टीवी बिल्कुल पसंद नहीं है। तुम भी वैसे टीवी खरीदो ना पापा, प्लीज पापा। हाँ जी, पच्चीस साल से इसी टीवी देख के थक गई हूँ। एसी और फ्रिज के बिना गर्मियों में बहुत दिक्कत होगी।
बोलो बोलो और बोलो, ऐसे ही छोड़ दिया तो आइनॉक्स थिएटर तक खरीदने को बोलोगी। उसको तो अकल नहीं है, इसीलिए इतने पैसे खर्च कर लिया। टीवी में चेहरे तो दिख रहे हैं ना, वो काफी है। अगर फिर से ऐसे उटपटांग ख्वाहिशें की तो लाते पड़ेंगी। एक दिन परिवार के साथ रतनलाल शहर के लिए निकल रहा था और वहां चमनलाल को देखकर, दोस्त, हमारे टॉमी की तबीयत ठीक नहीं है, सुना शहर में एक बहुत बढ़िया डॉक्टर है, दिखाने ले जा रहा हूं। हमारे आने तक जरा हमारे घर की देखभाल कर लेना। घर में एक्वेरियम है तो मछलियों को खाना देना पड़ेगा, नहीं तो वो मर जाएंगे। इसीलिए क्या तुम रोज उन्हें खाना दे सकते हो? प्लीज बुरा मत मानना, ये लो चाबी, कहकर उसको चाबी दे देता है। कुत्ते के ट्रीटमेंट के लिए शहर जा रहे हो? हे भगवान, तुम ऐसे वैसे बंदे नहीं हो यार। ठीक है ठीक है, इतना भी नहीं कर सकता क्या दोस्त, कहकर चाबी ले लेता है। अगले दिन चमनलाल रतनलाल के घर जाता है और एक्वेरियम में मछलियों को खाना दे देता है। बाद में उस बड़ी टीवी पे थोड़े सिनेमा देखते हुए खुश होता है। बाद में जब बाथरूम की तरफ देखा तो वहां do not use कहकर बोर्ड था। चमनलाल जिज्ञासा से अंदर जाता है। वहां देखा तो सोने के रंग का एक बाथटब रहता है। वाह, क्या सुंदर बाथटब है, सोने के रंग में बहुत चमक रहा है। लगता है ये बेवकूफ इसमें रोज नहा रहा है। वो जब तक शहर से वापस ना आए मैं भी इस बाथटब का आनंद लूंगा, सोचता है। बाद में हेडफोन्स लगाकर टब में बैठकर उसमें नहाने लगता है और ऐसे रोज उस बाथटब का आनंद उठाता है।
एक दिन नहाने के तुरंत बाद पूरे बदन में खुजली शुरू हो जाती है। हे भगवान, हे भगवान, बहुत खुजली हो रही है, बहुत खुजली हो रही है, कहते हुए अपने पूरे बदन को खुजलाते रहता है। बाद में ऐसे खुजलाते हुए डॉक्टर के पास जाता है। डॉक्टर दवाई देता है और दवाइयों की दुकान में उसका बिल पांच हजार निकलता है। पांच हजार रुपए देके वो दवाई ले लेता है। अगले दिन रतनलाल उसके घर पहुंचता है। बहुत धन्यवाद दोस्त, हमारे घर की देखभाल की तुमने। अरे ये क्या हुआ? अरे क्यों ऐसे पूरे शरीर को खुजला रहे हो? भगवान ना करे, लेकिन तुमने उस सोने के रंग वाले बाथटब को छुआ क्या? खुजलाते हुए चमनलाल, छुआ? अरे मैंने उसमें नहाया। हे भगवान, ऐसा क्यों किया दोस्त? Do not use का बोर्ड तो लगाया था मैंने, दिखा नहीं क्या? हाँ दिखा, लेकिन वो बोर्ड क्यों रखा तुमने? और मुझे ये खुजली क्यों हो रही है? उसका और इसका क्या संबंध? हमारे टॉमी को सोने का रंग बहुत पसंद है, उसी के लिए ये बाथटब खरीदा मैंने। वो उसी में नहाता है, उसके अलावा और कोई नहीं नहाता उसमें। हाल ही में उसको बहुत खुजली हो रही थी, इसीलिए उसको ट्रीटमेंट के लिए शहर लेके गया था। बस ये सुनकर चमनलाल बेहोश होकर गिर जाता है।